यह है अगारो का cosmic plus electronic toothbrush और ये इस तरह के बॉक्स पैकेजिंग में आता है। आज इसको टेस्ट करेंगे, जानेंगे क्या खास है इस toothbrush में। इस तरह के बॉक्स में आता है, की स्पेक्स यहाँ मेंशन कर रखी है, I P X seven waterproof है, रिचार्जेबल है, एक साल की वारंटी के साथ में आता है और फाइव cleaning Modes है इसमें। बैक साइड में की स्पेक्स के बारे में मेंशन कर रखा है, Sonic Technology मिल जाती है, फोर्टी थाउजेंड Strokes पर मिनट और भी काफी सारी चीजें हैं। तो बात करेंगे सारी इस वीडियो में। पहले करते हैं Unboxing. तो फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं बॉक्स में क्या-क्या कंटेंट मिलता है। यहाँ पे चार ब्रश हेड्स दे रखे हैं एक्स्ट्रा और एक और साथ में मिलता है, यानी कि टोटल फाइव ब्रश हेड्स। इसी के साथ में एक आपको यहाँ पे Interdental Head भी देखने को मिल जाता है। अब ये वाला जो हेड है ना, बेसिकली काफी सॉफ्ट ब्रिसल्स के साथ में आता है और दांतों की बीच की गंदगी को भी साफ कर देता है। यहाँ पे आपको एक केस मिल जाएगा कैरी करने के लिए और केस की क्वालिटी डेफिनेटली यहाँ पे अच्छी है, मैग्नेटिक केस है और इसके अंदर में आपको मेन toothbrush और एक एक्स्ट्रा हेड देखने को मिल जाता है। जैसे कि मैंने बताया टोटल फाइव ब्रश हेड्स मिल जाते हैं। केस मैग्नेटिक है तो इसको ओपन और क्लोज करना काफी ईजी हो जाता है, हैसल फ्री। तो यहाँ पे toothbrush को मैंने बाहर निकाल दिया और इसका जो हेड है इसको भी निकाल देते हैं और अब बात करते हैं इसके मेन स्पेक्स की। इसी के साथ में बॉक्स में ना आपको एक कैप भी मिलती है ब्रश हेड के ऊपर लगाने के लिए, तो बेसिकली डर्ट वगैरह से बचा लेगा, इसको भी आप यूज कर सकते हैं। ये जो toothbrush है ना, ये आपको रिचार्जेबल मिलता है। यहाँ पे एक यूएसबी केबल मिल रही है, किसी भी यूएसबी अडेप्टर पे लगा के आप इसे चार्ज कर सकते हैं। चार घंटे तकरीबन इसको चार्ज करने में लगते हैं। पच्चीस दिनों का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा अगर आप इसको दो मिनट दो बार एक दिन में यूज करते हैं तो। ब्रश हेड की बात करूं तो ये काफी ज्यादा सॉफ्ट है, तो मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ द यूजर्स के लिए ये जो है कंफर्टेबल रहने वाले हैं। अगर मैं toothbrush की बात करूं तो ये फाइव मोड्स के साथ में आते हैं और साथ ही में इसमें जो फाइव मोड्स है ना, उसमें मेमोरी का फंक्शन भी है, यानी कि जिस मोड पे आप छोड़ेंगे वापस जब आप इसको स्टार्ट करेंगे ये उसी मोड पे काम करता है। सिंगल बटन से काम करने वाला है, इसी बटन को दबा के ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहीं से आप इसके जो है सिंगल क्लिक पे मोड्स को भी चेंज कर सकते हैं। तो पहले इस पे लगाते हैं ब्रश हेड। ब्रश हेड को लगाना काफी ज्यादा आसान है, मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। बस आपको इस तरह से ब्रश हेड इस पे लगाना है और क्लॉकवाइज आपको उसको रोटेट करना है, ब्रश हेड यहाँ पे लग जाएगा। पहला मोड है व्हाइट, जो कि काफी पावरफुल है। उसके बाद में क्लीन मोड मिलता है, उसके बाद में sensitive मोड मिलता है, फिर मिलता है पॉलिश मोड और उसके बाद में massage मोड। तो ये पांच मोड इसमें जो है दे रखे हैं, जिसमें अलग-अलग लेवल पे वाइब्रेशंस इसकी काम करती है। अब इस toothbrush की खासियत बताता हूं। मेरे पास में यहाँ पे नकली दांत हैं। अब सबसे पहले जैसे आप जिस भी मोड पे इसको यूज कर सकते हैं, आप किसी भी एरिया में अगर लगातार ब्रश करेंगे ना तो थर्टी सेकंड में ये आपको रिमाइंड कर देगा कि आप अब दूसरी जगह पे इसको मूव करो, तो ये अच्छी बात है। दूसरी बात, दो मिनट के बाद में ये ऑटो शट डाउन हो जाता है, मतलब अगर दो मिनट तक आप लगातार ब्रश कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा आपको ब्रश करने की जरूरत नहीं है, उसके बाद में ये अपने आप बंद हो जाता है। आप चाहें तो उससे कम भी कर सकते हैं, बट मैक्सिमम जो आप इसको यूज़ कर पाएंगे दो मिनट के लिए ही कर पाएंगे। लेकिन उसके बाद अगर आपको दोबारा यूज़ करना है तो आप उसको दोबारा ऑन कर सकते हैं, ये फिर से ऑन हो जाएगा। वाटरप्रूफ है तो आराम से ब्रश करने के बाद में आप इसको पानी से धो सकते हैं और मैंने रनिंग वाटर के नीचे इसको धोया है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे अगर मैं cleaning की बात करूँ, वैसे तो मैं आपको डमी यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा रहा हूँ। cleaning की बात मैं अगर कहूँ तो यहाँ पे अगर इसको आप डेली यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलने वाले हैं। मैं पर्सनली इस toothbrush को फिलहाल मैं यूज़ कर रहा हूँ और आने वाले समय पे आप कमेंट करेंगे तो मैं अपना एक्सपीरियंस जो है आपके साथ में शेयर कर लूँगा। अब ये जो Interdental Head है, इससे बेसिकली ये फायदा होता है कि आपके दांतों में जो गंदगी फंस जाती है उसको क्लीन करने में ये वाला हेड काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। मुझे बेस्ट पार्ट लगा इसका बैटरी बैकअप, यानी कि दो मिनट अगर आप ब्रश करते हैं सुबह और शाम तो 25 दिनों का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा एज पर द स्पेसिफिकेशंस. अब जैसे कि मैंने बोला, अभी मैं इसको सिर्फ टेस्ट कर रहा हूं कुछ दिनों से, और अभी मैंने इसकी बैटरी एक बार चार्ज की थी और फिलहाल में एक वीक हो चुका है मुझे इसको यूज़ करते हुए। अभी इसकी बैटरी जो है रनिंग कंडीशन में है। हाँ, बैटरी आपको चार्ज करनी पड़ेगी, ड्यूरिंग चार्जिंग ये काम नहीं करेगा। बट ओवरऑल यहाँ पे ब्रश का एक्सपीरियंस अच्छा है और यहाँ पे जो इसके हेड्स हैं वो भी आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और फ्यूचर में अगर आपको अलग से हेड खरीदने हो तो वो भी अमेजॉन पे अवेलेबल है। इसको खरीदना है तो इसका जो करंट प्राइस है वो है साढ़े सोलह सौ रुपये के आसपास, जो कि चेंज हो सकता है, मेरे कंट्रोल में नहीं है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। कोई सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ और gadgets के साथ में।